Drishti IAS के टुडे GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से, जिसमें हमने आपसे पूछा था, प्रकाश प्रदूषण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक था, ये एक ऐसी घटना है जिसमें कृत्रिम बिजली के कारण रात में आकाश चमकता है। कथन दो था, हमारे आसपास की एलईडी लाइटें प्रकाश प्रदूषण में योगदान दे रही हैं। उपयुक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है, ये आपको बताना था। आपके ऑप्शन थे ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। आप में से कई व्यूअर्स ने इस प्रश्न का एकदम ठीक जवाब दिया है। इसी तरह अपने सुझाव, प्रतिक्रियाएं और जवाब हमें भेजते रहिए, हमें इसका इंतजार रहता है। चलिए इस प्रश्न से रिलेटेड आगे की बातों को एक्सप्लेनेशन से समझते हैं। हाल ही में नए शोध से पता चला है कि अमेरिका में एलईडी लाइटिंग के बढ़ते चलन से प्रकाश प्रदूषण तेजी से बढ़ रहा है। आपको बता दें कि प्रकाश प्रदूषण एक ऐसी घटना है जिसमें कृत्रिम बिजली के कारण रात में आकाश चमकता है, इसलिए कथन एक सही है। विशेषज्ञों के अनुसार ये प्रदूषण सस्ती, स्वच्छ और चमकदार एलईडी लाइटिंग के विकास के कारण हो रहा है, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रदूषण के चलते तारों को देखना कठिन हो रहा है। दरअसल कृत्रिम प्रकाश आकाश में जाकर उसे अधिक चमकदार बना देता है, जिससे मनुष्य और जानवर तारे नहीं देख पाते। इस तरह विकल्प सी सही है, यानी एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। हाल ही में प्रसिद्ध गायक, संगीतकार और फिल्म निर्माता Bhupen Hazarika की छियानवीं जयंती मनाई गई। इसका संबंध किस राज्य से है? आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, असम, ओडिशा या फिर पश्चिम बंगाल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, असम। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। हाल ही में प्रसिद्ध गायक, संगीतकार और फिल्म निर्माता Bhupen Hazarika की छियानवीं जयंती मनाई गई। Bhupen Hazarika के बारे में बात करें तो इनका जन्म 8 सितंबर 1926 को असम के सदिया में हुआ था। ये पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में बेहद लोकप्रिय थे और असम और पूर्वोत्तर भारत की संस्कृति और लोक संगीत को हिंदी सिनेमा में पेश करने के लिए जाने जाते थे। ये सुधाकंठ अर्थात कोकिला के नाम से प्रसिद्ध थे। 2019 में इनको भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया गया। इसके अलावा इन्हें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, पद्मश्री, दादा साहब फाल्के पुरस्कार, पद्म विभूषण और कई अन्य प्रतिष्ठित सम्मान भी मिले। असमिया संगीत में उनके कुछ प्रसिद्ध काम जिनका दर्शक आज भी आनंद लेते हैं, उनमें बिस्टर्नो परेरो, मोई एती जाजबो, गंगा मोर माँ और बिमुर्तो मुर नक्साती जैन शामिल है, इसलिए विकल्प बी सही है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी, असम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालवीय मिशन शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इस मिशन की शुरुआत विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा की गई है और कथन दो है, इसके तहत मानव संसाधन विकास केंद्रों को अब मदन मोहन मालवीय शिक्षक प्रशिक्षण केंद्र के नाम से जाना जाएगा। उपयुक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं।
हाल ही में नई दिल्ली में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी द्वारा शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम मालवीय मिशन का शुभारंभ किया गया, इसलिए कथन एक सही है। मालवीय मिशन के बारे में बात करें तो इस मिशन का उद्देश्य शिक्षकों के लिए उनके उपयुक्त प्रशिक्षण कार्यक्रम प्रदान करना है। इसके अलावा यह मिशन शिक्षकों के प्रशिक्षण की गुणवत्ता में सुधार करेगा एवं शिक्षकों में नेतृत्व कौशल का निर्माण करेगा। ये निरंतर व्यावसायिक विकास सुनिश्चित कर समयबद्ध तरीके से पूरे भारत में 111 मालवीय मिशन केंद्रों के माध्यम से उच्च शिक्षा संस्थानों के 15 लाख शिक्षकों की क्षमता निर्माण में मदद करेगा। इसके साथ ही प्रतीकात्मक भाव में मानव संसाधन विकास केंद्रों यानी एचआरडीसी का नाम बदलकर मदन मोहन मालवीय शिक्षक प्रशिक्षण केंद्र किया जाएगा, इसलिए कथन दो सही है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी यूआईडीएआई के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक ही एक सांविधिक प्राधिकरण है और कथन दो है इसकी स्थापना 12 जुलाई 2016 को भारत सरकार द्वारा की गई थी। उपरोक्त में से कौन सा सही कथन सही है या फिर है, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही है। हाल ही में यूआईडीएआई ने मुंबई में ग्लोबल फिनटेक फेस्टिवल में रीइमेजिनिंग आधार हैशटैग ऑथेंटिफिकेशन थीम के तहत एआई और एमएल इंजन द्वारा संचालित अपनी फेस ऑथेंटिफिकेशन सुविधा का प्रदर्शन किया। इस नीति के तहत यूआईडीएआई ने चेहरे के प्रमाणीकरण के लिए एयरटेल पेमेंट्स बैंक के साथ मिलकर काम किया है। ये धोखाधड़ी का पता लगाने और रोकथाम तंत्र को एकीकृत करते हुए कम रोशनी की स्थिति में अनुकूलित कैप्चर सुनिश्चित करने के लिए मिलकर काम करेगी। यूआईडीएआई के बारे में बात करें तो यह एक सांविधिक प्राधिकरण है, इसकी कथन एक सही है। इसकी स्थापना आधार, वित्तीय और अन्य सहायकियों, प्रसुविधाओं और सेवाओं के लक्षित परिदान अधिनियम 2016 के उपबंधों के अंतर्गत 12 जुलाई 2016 को भारत सरकार द्वारा की गई थी, इसलिए कथन दो सही है। इसकी स्थापना भारत के सभी निवासियों को आधार नामक विशिष्ट पहचान संख्या यानी यूआईडी जारी करने के उद्देश्य से की गई थी। इसमें एक अध्यक्ष, दो अंशकालिक सदस्य और मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ शामिल हैं, जो प्राधिकरण के सदस्य सचिव भी हैं, इसलिए विकल्प सी सही है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शून्य ड्राफ्ट प्लास्टिक प्रदूषण संधि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, ये प्लास्टिक प्रदूषण को समाप्त करने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय उपकरण है और कथन दो है, इस ड्राफ्ट में कुल मिलाकर पंद्रह प्लेस होल्डर हैं। उपरोक्त में से कौन सा सही कथन सही है या फिर है, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। हाल ही में अंतर सरकारी वार्ता समिति यानी आईएनसी की दूसरी बैठक का आयोजन किया गया। इस बैठक में सदस्य राज्यों द्वारा समुद्री पर्यावरण सहित प्लास्टिक प्रदूषण को समाप्त करने के लिए एक ड्राफ्ट संधि तैयार की गई है। ये प्रदूषण संधि समुद्री पर्यावरण सहित प्लास्टिक प्रदूषण को समाप्त करने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय और कानूनी रूप से बाध्यकारी उपकरण है, इसलिए कथन एक सही है। बता दें कि इस ड्राफ्ट में संस्थागत व्यवस्थाओं और अंतिम प्रावधानों के अलावा प्रस्तावना, परिभाषाओं, सिद्धांतों और दायरे जैसे मुद्दों पर चर्चा करने के लिए 10 प्लेस होल्डर शामिल हैं, इसलिए कथन दो गलत है। I N C to यानी इंटर गवर्नमेंटल नेगोशिएटिंग कमेटी में सऊदी अरब, ईरान और चीन जैसे सदस्य देशों ने कानूनी रूप से बाध्यकारी उपकरण के दायरे को परिभाषित करने के महत्व पर जोर दिया। गौरतलब है कि भारत इस प्रस्ताव से पहले ही सहमत था, इसलिए विकल्प ए सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, battery energy storage system यानी बीईएसएस योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, केंद्र सरकार द्वारा इस योजना के विकास के लिए व्यवहार्यता गैप फंडिंग यानी वीजीएफ योजना को मंजूरी दी गई है। और कथन दो है, वीजीएफ में बजटीय सहायता के रूप में पूंजीगत लागत के 40% तक की वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। उपरोक्त में से कौन सा सही कथन सही है या फिर है, यह आपको बताना है। आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही है। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने battery energy storage system यानी बीईएसएस के विकास के लिए व्यवहार्यता गैप फंडिंग यानी वीजीएफ योजना को मंजूरी दी है, इसलिए कथन एक सही है। चलिए अब जानते हैं बीईएसएस योजना के बारे में। तो इस योजना में 2030-31 तक 4000 मेगावाट की बीईएसएस परियोजनाओं के विकास की परिकल्पना की गई है। वीजीएफ को विभिन्न चरणों से जुड़ी पांच किस्तों में वितरित किया जाएगा। इसमें केंद्र सरकार द्वारा वीजीएफ के बजटीय सहायता के रूप में पूंजीगत लागत के 40% तक की वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है, इसलिए कथन एक सही है। योजना के महत्व की बात करें तो ये बिजली ग्रिड में नवीकरणीय ऊर्जा के एकीकरण को बढ़ाएगा या ट्रांसमिशन नेटवर्क के उपयोग को अनुकूलित करते हुए बर्बादी को भी कम करेगा। इससे महंगे बुनियादी ढांचे के उन्नयन की आवश्यकता कम हो जाएगी, इसलिए विकल्प सी सही है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वरुण अभ्यास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, यह भारत और फ्रांस के बीच एक द्विपक्षीय नौसैन्य अभ्यास है। कथन दो है, 2023 में इसका आयोजन हिंद महासागर में किया गया था। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही कथन सत्य है या फिर है, आपको यह बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। हाल ही में भारत और फ्रांस के बीच एक द्विपक्षीय नौसैन्य अभ्यास वरुण का आयोजन किया गया, इसलिए कथन एक सही है। ये वरुण का इक्कीसवां संस्करण था जिसे अरब सागर में आयोजित किया गया था, इसलिए कथन दो गलत है। ये नौसैन्य अभ्यास वरुण यानी वरुण तेईस का दूसरा चरण था। इस अभ्यास में दोनों पक्षों के गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट, टैंकर, समुद्री गश्ती विमान और संयुक्त हेलीकॉप्टरों ने भाग लिया। वरुण अभ्यास के बारे में बात करें तो इसकी शुरुआत भारतीय और फ्रांसीसी नौसेनाओं के बीच उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। इसका उद्देश्य युद्ध क्षमताओं में सुधार करना और अपनी अंतर संचालनीयता को बढ़ावा देना है। साथ ही क्षेत्र में शांति, सुरक्षा और स्थिरता को बढ़ावा देना है। इसे वर्ष 2001 में वरुण नाम दिया गया था।
गौरतलब है कि वरुण 2023 का पहला चरण 16 से 20 जनवरी 2023 तक भारत के पश्चिमी समुद्री तट पर हुआ था। यह अभ्यास भारत फ्रांस के द्विपक्षीय संबंधों का प्रतीक भी बन गया, इसलिए विकल्प सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। चलिए अगला प्रश्न देखें। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, यह जी ट्वेंटी के अध्यक्ष के रूप में भारत की एक पहल है। कथन दो है, इसका लक्ष्य प्रौद्योगिकी के विकास को सुविधाजनक बनाना, टिकाऊ जैव ईंधन के उपयोग को बढ़ावा देना है। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन सत्य है या फिर है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही है। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से इतर 9 सितंबर 2023 को वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन यानी जीबीए का शुभारंभ किया। इसका शुभारंभ Singapore, Bangladesh, Italy, America, Brazil, Argentina, Mauritius और संयुक्त अरब अमीरात के नेताओं के साथ मिलकर किया गया। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन जी ट्वेंटी के अध्यक्ष के रूप में भारत की एक पहल है, इसलिए कथन एक सही है। इस गठबंधन का लक्ष्य प्रौद्योगिकी के विकास को सुविधाजनक बनाना व टिकाऊ जैव ईंधन के उपयोग को बढ़ावा देना है, इसलिए कथन दो भी सही है। जीबीए का लक्ष्य कैसे उत्प्रेरक मंच के रूप में काम करना है, जो जैव ईंधन के विकास और व्यापक रूप से इसे अपनाने के लिए वैश्विक सहयोग को प्रोत्साहन देगा, इसलिए विकल्प सी सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। James Webb Telescope के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, यह राष्ट्रीय वैमानिकी एवं अंतरिक्ष प्रशासन यानी नासा का सबसे शक्तिशाली इंफ्रारेड टेलीस्कोप है। कथन दो है, इसे हबल टेलीस्कोप का विकसित रूप माना जाता है। और कथन तीन है, वर्तमान में अंतरिक्ष में सूर्य पृथ्वी एल टू लैग्रेंज बिंदु पर स्थित है। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन सत्य है या फिर है, यह आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर सभी तीन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सभी तीन कथन सही है। James Webb Telescope यानी जे डब्ल्यू एस टी को 2021 में लॉन्च किया गया था। ये टेलीस्कोप नासा, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ई एस ए और कनाडाई अंतरिक्ष एजेंसी के बीच एक अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का परिणाम है। ये राष्ट्रीय वैमानिकी एवं अंतरिक्ष प्रशासन नासा का सबसे शक्तिशाली इंफ्रारेड टेलीस्कोप है, इसलिए कथन एक सही है। यह हबल टेलीस्कोप का उत्तराधिकारी व विकसित रूप है, इसलिए कथन दो भी सही है। ये टेलीस्कोप बिग बैंग से लेकर आकाशगंगाओं, तारों और ग्रहों के निर्माण से लेकर सौरमंडल के विकास की जांच करेगा। यह अंतरिक्ष में एक बिंदु पर है जिसे सूर्य पृथ्वी एल टू लैग्रेंज बिंदु के रूप में जाना जाता है, इसलिए कथन तीन सही है। ये सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की कक्षा से लगभग 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर है। गौरतलब है कि वर्ष 2022 में नासा ने जे डब्ल्यू एस टी से ली गई छवियों को जारी किया था, जो अब तक खोजी गई सबसे दूर और सबसे पुरानी कुछ आकाशगंगाओं की सबसे गहरी एवं बेहतरीन अवरक्त छवियां हैं। इसलिए विकल्प डी सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प डी, सभी तीन कथन सही है। चलिए अगला प्रश्न देखें। nipah virus के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, ये एक जूनोटिक वायरस है। कथन दो है, इसे पहली बार वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे और उन्नीस सौ में अफ्रीका में देखा गया था। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन असत्य है या फिर है, ये आपको बताना था। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो कथन ही असत्य है। चलिए एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। हाल ही में केरल के कोझिकोड जिले में दो अप्राकृतिक मौतों के बाद केरल स्वास्थ्य विभाग ने nipah virus के संक्रमण को लेकर अलर्ट जारी किया है। nipah virus के बारे में बात करें तो ये एक जूनोटिक वायरस है जो जानवरों से इंसानों में संचरित होता है, इसलिए कथन एक सही है। nipah virus सुअर जैसे जानवरों में भी गंभीर बीमारियां कारण बन सकता है। ये दूषित भोजन के माध्यम से या सीधे लोगों के बीच फैलता है। ये वायरस चमगादड़ के मूत्र, मल, लार व जन्म के समय तरल पदार्थों में मौजूद होता है। इसे पहली बार वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे और उन्नीस सौ निन्यानवे में मलेशिया तथा सिंगापुर में देखा गया था, इसलिए कथन दो गलत है। यह रोग टेरोपोडिडे परिवार के फ्रूट बैट के माध्यम से फैलता है। इसके लक्षणों में बुखार, सिरदर्द, माइलगिया यानी मांसपेशियों में दर्द, उल्टी और गले में खराश आदि शामिल हैं। इसे पहली बार घरेलू सूअरों में देखा गया और कुत्तों, बिल्लियों, बकरियों, घोड़ों तथा भेड़ों सहित घरेलू जानवरों की कई प्रजातियों में पाया गया। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी, यानी केवल दो कथन ही असत्य है। चलिए अब हम पहुंच गए एपिसोड के अंतिम प्रश्न पर। तो अंतिम प्रश्न है, यूरोपीय मधुमक्खियों यानी एपिस मेलिफेरा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इन्हें सामान्यतः पश्चिमी मधुमक्खी भी कहा जाता है। कथन दो है, यह प्रजाति मुख्य रूप से पूरे यूरोप में प्रबंधित मधुमक्खी कॉलोनियों में रहती है। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन सत्य है या फिर है, यह आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सत्य हैं। चलिए एक्सप्लेनेशन देख लें। हाल ही में वैज्ञानिकों के अध्ययन के अनुसार शहरी क्षेत्रों में रोगाणुरोधी प्रतिरोध यानी एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस एएमआर के प्रसार की निगरानी के लिए यूरोपीय मधुमक्खियों को बायो मॉनिटरिंग कारक के रूप में उपयोग करना प्रभावी तरीका हो सकता है। ये यूरोपीय मधुमक्खियां यानी एपिस मेलिफेरा है, जिन्हें सामान्यतः पश्चिमी मधुमक्खी के रूप में जाना जाता है, इसलिए कथन एक सही है। इनकी दो जोड़ी पंख होते हैं और काले या भूरे रंग के साथ उनके पेट या उदर पर विशिष्ट पीली धारियां देखी जाती हैं। ये प्रजाति मुख्य रूप से पूरे यूरोप में प्रबंधित मधुमक्खी कॉलोनियों में रहती है, इसलिए कथन तो सही है। ये सामान्यतः समशीतोष्ण वनों, घास के मैदानों और अर्ध रेगिस्तानों में भी पाई जाती है, इसलिए विकल्प सी सही है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। चलिए अब नोट कर लीजिए आज के एपिसोड का अभ्यास प्रश्न। इनका जन्म बॉम्बे प्रेसिडेंसी यानी वर्तमान महाराष्ट्र राज्य में हुआ था। ये भारत के एक सर्वश्रेष्ठ समाज सुधारक के रूप में जाने जाते हैं। इनको भूदान आंदोलन के प्रारंभ का श्रेय भी दिया जाता है। उपरोक्त कथन किस प्रसिद्ध व्यक्तित्व के संदर्भ में है, यह आपको बताना है। आपके ऑप्शन है option A Raja Rammohan Roy, option B Bharatendu Harishchandra, option C Vinoba Bhave या फिर ऑप्शन डी सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो व्यूअर्स, इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। जल्दी मिलते हैं नए एपिसोड में कुछ और नए सवाल और जानकारियों के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।